Hi guys welcome to my new and fresh blog आज मैं एक ऐसी जगह पे आई हूँ जो बहुत ही सुकून की और बहुत ही खूबसूरत जगह है। बट इस जगह के बारे में बहुत कम लोगों को पता है। ये है हमरिया बीच। ये शारजा और अजमान के बॉर्डर पे है। मतलब शारजा और अजमान दोनों को जोड़ता है। यहाँ का व्यू देख सकते हो आप कितना अच्छा है। और हाँ यूएई गवर्नमेंट कोई बीच बनाए या कोई चीज़ बनाए, वो अच्छी ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है? Hi guys welcome to my new and fresh blog आज मैं आई हूँ सुबह सुबह एक ऐसी जगह पे जो बहुत खूबसूरत है और यहाँ के बारे में बहुत कम लोगों को पता है। ये हमरिया बीच है, ये अजमान और शारजा के बॉर्डर पे है। अजमान और शारजा दोनों को जोड़ता है ये बीच। और आप देख सकते हो यहाँ पे यार इतनी ज़्यादा लहरें हैं जो और बीच से ज़्यादा अच्छी लगी। और तो और यहाँ पे आप जैसे पिक्चर्स वगैरह लेते हैं जब बीच पे आते हैं लोग तो यहाँ पे ना जगह जगह पत्थर लगे हुए हैं तो पत्थर पे भी बैठ के आप फ़ोटोज़ वगैरह ले सकते हो, वीडियोज़ ले सकते हो। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा अंदर तक पानी में नहीं जा रहे हैं लोग, क्योंकि लहरें इतना ज़्यादा है। एक दो बार तो मैं भी गई अंदर, मुझे थोड़ा ज़्यादा लगा तो मैं निकल के आ गई। यहाँ पे देखो झूला वगैरह लगा है, कोई यूएई गवर्नमेंट कोई चीज़ बनाए और वो सुंदर ना हो ऐसा हो नहीं सकता, आप लोग जानते हो। तो देखो जैसे यहाँ पे फैसिलिटीज़ बहुत सारी, यहाँ पे झूला लगाओ, बच्चे बड़े सब लोग झूल सकते हैं यहाँ पे झूला। यहाँ पे जगह जगह पे थोड़ी थोड़ी दूर पे ही लाइफ गार्ड बैठे हुए हैं सेफ्टी के लिए। और तो और देखो डाइनिंग टेबल लगा हुआ है, किसी को कुछ अपना ला के खाना पीना हो तो चेयर वगैरह लाने की ज़रूरत नहीं है। और हाँ, इसकी थोड़ा सा और आगे देखोगे तो इधर देखो मजलिस टाइप बना है, मतलब अरबिक में इसको मजलिस कहते हैं, हम अपने गाँव में इसको छप्पर वाला घर कहते हैं और इसको अम्ब्रेला भी बोल सकते हो, फॉरेनर लोग ऐसी चीज़ों को अम्ब्रेला वगैरह बोलते हैं। और आगे देखो आगे, ओ हाँ ये तो बताया नहीं, देखो यहाँ पे पौधे लगे हुए हैं, जैसे बेल वाले पौधे बहुत ठंडक देते हैं वो ना। यहाँ पे इतनी गर्मी हो रही है फिर भी आप देखोगे तो यहाँ इतनी अच्छी हवा चल रही है। हम भी सोच रहे थे यार क्या पता मैट वगैरह लेके आए होते तो एक नींद सो के जाते। यहाँ पे <laughs> देखो कुछ लोग सो भी रहे हैं क्योंकि यार बड़ा सुकून मिल रहा है, जहाँ पे छाया ना बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही है। और ये बीच हर बीच से अलग क्यों है, मैंने क्यों बोला कि ये बीच अलग है, क्योंकि इस तरह के मजलिस, झूला, ये सब चीज़ें बहुत कम बीच पे होती हैं। मैंने पहली बार इस बीच पे देखा। और तो और बाहर देखो इतनी लंबी सी पूरी फ्री पार्किंग है और कोकोनट ट्रीज वगैरह लगे हुए हैं। थोड़ा सा और आगे देखोगे पूरा फॉरेस्ट टाइप का है, मतलब घास वगैरह है। दुबई में इतनी ग्रीनरी और इतनी सब चीज़ें बहुत कम देखने को मिलती हैं। और वो देखो उधर भी पूरा पेड़ है, कोकोनट ट्रीज हैं और सारे मजलिस में लोग देखो बैठे हुए हैं, खा पी रहे हैं। उसके आगे देखो सब क्लीनिंग वाले उधर बैठे हुए हैं, वहाँ क्लीनिंग भी चल रही है। यहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, जैसे कि यहाँ पे गंदा नहीं करना, ग्रिलिंग नहीं करना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो नॉट अलाउड होती हैं, वो लिखा हुआ है। ये देखो भाई यहाँ पे क्लीनिंग कर रहे हैं, इतनी धूप में भी ये लोग अपना काम करते रहते हैं।
और गाइज़ मुझे सबसे बेस्ट चीज़ क्या लगी ये झूला, क्योंकि झूला झूलना मेरा बहुत ही फेवरेट काम है। मैं एक एक दो दो घंटे झूले में बैठ के झूल सकती हूँ। आप लोगों ने देखा होगा मेरे घर में भी झूला है। तो जो लोग अजमान में या शारजा में रहते हैं, खासकर फैमिली या फिर कपल एंड ऑल, वो लोग यहाँ पे आ सकते हैं। बहुत सुकून की जगह, यहाँ पे क्राउड भी बहुत डिसेंट है, फैमिली टाइप है। मैं तो नेक्स्ट टाइम आऊँगी तो उधर मजलिस में पूरा मैट वगैरह लेके आऊँगी, बिछा के सोऊँगी भी और खाने पीने के लिए लेके आऊँगी, पिकनिक करूँगी पूरा। कैसा लगा गाइस ब्लॉग बताना ज़रूर कमेंट में। Bye bye, love you all, take care, see you next blog.